हमारे काफ़ी पौधे हमारे गार्डन में ख़राब हो जाते हैं, सूख जाते हैं, हमें कारण पता नहीं होता। From my experience 95 percent of the cases में तो इसमें आप देख सकते हैं मेरा जो अंदाज़ था वो सही निकला। इसमें देखिए मैं अभी इस गमले को तोड़कर इसे बाहर निकाल रही हूँ। इसमें देखिए क्या हुआ है कि इसमें पूरी तरह से root bound हो चुकी है। इसमें क्या होता है कि रूट के पास रूट पूरा तरह से मिट्टी को ऑब्जर्व कर लिया, यूटिलाइज कर लिया है। अब इसके पास कोई भी इस रूट के पास जगह ही नहीं बची है जहाँ पे ये और ग्रोथ अपना कर पाए। तो अक्सर ऐसा होता है कि कुछ साल, कुछ महीने के बाद जो होता है, हम लोग जो पॉट प्रोवाइड करते हैं अपने प्लांट को, वो उससे छोटा पड़ता है। वो अपना जो साइज़ है, वो साइज़ के अकॉर्डिंग वो जो पॉट है वो बहुत छोटा पड़ता है, तो वो उसमें ग्रोथ नहीं कर पाता है अपना अच्छे से। इसलिए आपको हमेशा ध्यान देना है कि टाइम टू टाइम कुछ मंथ या फिर कुछ ईयर के बाद आपको फील हो कि आपके प्लांट जो है उसमें ग्रोथ स्टॉप हो चुकी है या फिर वो सूख रहा है, तो आप उसे रिपॉट की, आपके पौधे की रिपॉट की ज़रूरत है। एंड यहाँ पे देखिए मैं इसे, इस मिट्टी को लूज़ कर रही हूँ ताकि ये अच्छे से मैं इसको रिपॉट कर सकूँ और ये इसमें अपना जड़ जो है वो अच्छे से फैला सके। तो इसे रिपोर्टिंग करने के लिए मैं एक गमले चूज़ की हूँ। इसमें देख सकते हैं आप, ये एक मेरा पुराना गमला है, गमला नहीं, एक घड़ा है, उसमें ही डाल रही हूँ अभी। तो इसका मैं सॉइल जो है पहले से ही प्रिपेयर कर ली थी। इसमें thirty percent cow cow organic fertilizer है एंड उसके बाद मेरा गार्डन सॉइल है सेवेंटी परसेंट। तो इसमें आप नीम खली भी ऐड कर सकते हैं थोड़ा सा। उसके बाद आप मॉइस्ट रहे इसलिए वाटर डालेंगे। अभी मैं इसको फील कर रही हूँ। हाँ, अभी सारा मिट्टी इसमें फील करना है। तो अभी मैं अपने पौधे की रिपोर्टिंग कर चुकी हूँ। Thank you.